नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे 80 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से डिक्टेशन, जो कि आपका एडिटोरियल मैटर होगा, लेकिन शब्द इसमें बहुत अच्छे अच्छे आए हैं। आप लोग इसको जरूर ट्रांसक्राइब करिएगा और डिक्टेशन लिखने के बाद उसको पहले पाँच मिनट दस मिनट पढ़िएगा, उसके बाद उसको ट्रांसक्राइब करके पीडीएफ से मैच करा के कमेंट में जरूर बताना कितनी मिस्टेक हो रही है। अस्सी शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा, दस से ग्यारह मिनट का डिक्टेशन होगा, क्योंकि आपको वहाँ पे दस मिनट का स्किल टेस्ट बोला जाएगा, चाहे आप SSC Stenographer कर रहे हो या आरआरबी स्टेनोग्राफर कर रहे हो, बिहार एसआई स्टेनोग्राफर कर रहे हो या आरएसएम एसएसबी स्टेनोग्राफर की तैयारी कर रहे हो, तो आपके लिए ये डिक्टेशन बेहद लाभकारी होगा। तो सभी लोग इसको प्रैक्टिस करेंगे और ट्रांसक्राइब करके कमेंट में जरूर बताएंगे कितनी मिस्टेक हो रही है। पीडीएफ इसका आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहे तो हमारे चैनल का membership ले सकते हैं, हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं, हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो ज़्यादा समय ना लेते पाँच सेकेंड स्टार्ट। मुंबई पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह का तबादला यही बताता है कि उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोट विस्फोटक लदी कार खड़ी करने के मामले की आंच उन तक भी पहुंच चुकी थी। वास्तव में वह तभी सवालों से घिर गए थे जब सहायक पुलिस इंस्पेक्टर सचिन वझे को राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने गिरफ्तार कर लिया था। यह गिरफ्तारी विस्फोटक लदी कार के मालिक की हत्या के सिलसिले में की गई। अब तो यह संदेह भी गहरा गया है कि कार में विस्फोट विस्फोटक भरकर उसे मुकेश अंबानी के घर के बाहर खड़ी करने का काम कहीं सचिन वझे ने ही तो नहीं किया। सच जो भी हो, परमबीर <clears throat> सिंह के स्थानांतरण मात्र से बात बनने वाली नहीं है, क्योंकि यह प्रश्न अनुत्तरित है कि हिरासत में मौत के मामले में निलंबित और फिर नौकरी छोड़कर शिवसेना की सदस्यता ग्रहण कर चुके सचिन वझे को महामारी की आड़ में बहाल करने का काम क्यों और किसके इशारे पर किया गया।
इससे भी गंभीर प्रश्न यह है कि मुंबई के सारे बड़े मामले उसके पास ही क्यों पहुंच रहे थे? आखिर यह मनमानी किसके इशारे पर हो रही थी? क्या पुलिस आयुक्त के या फिर उनके ऊपर भी कोई था? इन सारे सवालों के जवाब मुंबई पुलिस ही नहीं, महाराष्ट्र सरकार को भी देने होंगे, क्योंकि उसकी ही अतिरिक्त कृपा से सचिन वझे की पुलिस में बहाली हो सकी। यह विचित्र है कि जब एक बेहद गंभीर मामले में महाराष्ट्र सरकार को यह सुनिश्चित करना चाहिए था कि पुलिस की कार्रवाई नीरछीर ढंग से हो, तब बहुत ही भद्दे ढंग से लीपापोती की गई। इससे भी बुरी बात यह है कि शिवसेना नेता और यहाँ तक कि खुद मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे बदनाम सचिन वझे की पैरवी कर रहे हैं। क्या महाराष्ट्र में इस तरह कायम होगा कानून का शासन? देश ही नहीं, दुनिया के नामी कारोबारी मुकेश अंबानी को आतंकित करने के मामले में शिवसेना के चहेते पुलिस इंस्पेक्टर की संदिग्ध भूमिका मुंबई पुलिस के साथ साथ महाराष्ट्र सरकार को भी शर्मसार करने वाली है। लेकिन सरकार में बैठे लोग शर्मिंदा होने के बजाय यह राग अलापने में लगे हैं कि मुंबई पुलिस को नीचा दिखाने की कोशिश हो रही है। उसकी छीछालेदर तो उसके अपने कर्मों से हो रही है। जरूरी केवल यह नहीं कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी इस संगीन मामले की जांच तत्परता से करे, बल्कि यह भी है कि महाराष्ट्र सरकार में साझीदार कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अपनी जवाबदेही से मुंह न मोड़े। अन्य राज्यों के छोटे छोटे मसलों पर आसमान सिर पर उठाने वाले ये राजनीतिक दल इस मामले में चुप्पी साधकर फजीहत से बच नहीं सकते। स्टॉप। सभी लोग इसको ट्रांसक्राइब करेंगे। मैटर को प्रैक्टिस करने के बाद पाँच मिनट पढ़ेंगे, उसके बाद इसको ट्रांसक्राइब करेंगे। इसमें जो भी नए शब्द आए हैं आप लोग उसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। कोई भी नया शब्द मिले तो उसको अलग से लिख लिख के प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ताकि अगली बार वो कभी डिक्टेशन में आए तो उस पर आपका हाथ ना रुके।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे आपको daily_dictation और उसका पीडीएफ मिल सके। पीडीएफ दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके उसमें STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। अगर इस बुक ई बुक का दोस्तों अगर आपको पूरा पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो हमारे चैनल का membership ले सकते हैं या हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।